आज की रेसिपी नाडिल की लड़ू है जिसे बनाना तो बहुत आसान है और इसे बहुत कम समानों में ही बनाया जा सकता है जिसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा होता है तो आईए हम बनाते हैं नाडिल की लड़ू तो इसके लिए मैंने तीन तीन नाडिल को चील लिया था यहां एक तरब यहां एक तरब में नाडिल को गर्म करनी के रिये रखत दिया था तो यह कड़ाई गर्म हो चुका है तो अब मैं इसमें एक बड़े घी डालोंगी तो गी जो है वो गर्म हो चुका है तो मैं इसमें नाडियल डालकर थोड़ी देट तक इसे भूनना है थोगा लाल होने तक ध्यान रखे इस टाइम गैस का फ्लेम जो है वो मेडियम रखेंगे तो इसका कलर जो है वह चेंज हो गया है तो अब मैं इसमें एक बड़े बड़े ग्लास में दूट डाल रही हूँ इस टाइम गैस का फ्लेम भी मेडियम ही रखेंगे ताकि ये अच्छी तरह से नाडिल जो है वह पक जाए इसे मैं धग भी दे रही हूँ ये रे की दूट जो है वह कम हो गया है इसी तरह हमें पूरा पूरे दूट को सुखा देना है ताकि नाडिल के लड़ों में दूट का भी टेस्ट आए कि में इसमें दू एलाइचि कूट्क डाल रही हूं ताकि इसमें इलाइचि का वी ٹीजट आ है कि मैं। अच्छे सी हमें चला देंगे और चला कर जब तक बूर ना सुख तब तक anchory हम अच्छे से पकाएंगे नारेल जो है वह कद्दू कस गया है इसलिए थोड़ा मोटा है इसलिए इसे हम ठक ठक के अच्छे से पकाएंगे तो यह देखिए यह दूठ जो है वह अच्छी तरह से सूख चुका है तो अब में इसे और थोड़े देर चला कर लगबग इसमें दो बड़े कप में चीनी डालेंगे इसे अच्छे से चला देंगे चीनी जो है वह अपना हलका सब पानी छोड़ता है तब अब ध्यान रखें के इस टेब हमें ढखना नहीं हम इसी तरह चलाएंगे नहीं तो यह नीचे से लग जाएगा जब तर चीनी का पानी नहीं सूख जाए तो यह हो चुका है तो मैं इसे किसी प्लेट में निकाल दे रही हूं ठंडा होने के लिए ठंडा होने के बाद ही हम इसे लड्डू बनाएंगे तो यह ठंडा हो चुका है अब थूबे थूबे लेकर हम इसे गोल-गोल करके नाडिल के लड्डू बनाएंगे तो इसी तरह में सभी नाडिल को के लड़ू बना लेंगे नाडिल के लड़ू अक्सर तीवारों में अक्सर बनाये जाते हैं या ऐसे भी घर में बनाते हैं जिस टेम ये गर्म राता है गर्म राता है उस टेम ये टूटने लगता है ये ठंडा होने पर खुदी टाइट हो जाता है तो ये देखिए नाडिल के लड़ू जो है वो तयार हो चुके हैं तो इसी तरह घर में बनाईए और खाईए